सब्सक्राइब आपका बहुत स्वागत है आज हम मिल्क पौडर से बर्फी बनाएंगे यह बहुत जल्दी बन जाएगी और बहुत टेस्टी बनेगी तो अब हम स्टार्ट करते हैं यह मैंने दूद लिया एक कप और यह हम एक कप मिल्क पौडर डालेंगे इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और गयास को स्टोर कर देंगे इसको लगातार से हिलाते जाना है इसको लगातार से हिलाते जाना है इसको लगातार से हिलाते जाएंगे इसमें कोई भी लंप्स ना रहे है इसको अच्छी तरह हिलाना है अब मुझे 5-7 मिनट हो गए है इसको खिलाते हुए अब हम इसमें एक चमश आधा चमश शुदगी डालेंगे और तीन चमश चीनी के डालेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के साथ डालें और अब इसको जब तक थिक बैटर बन जाएगा तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे थोड़ा सा हरी राची का पॉटर डालेंगे बस थोड़ा सा और हिलाएंगे इसको अब हमारे बच्पी का बैटर बन के तयार है इसको अच्छी तरह से फेला देंगे तो अब हम इसको एक घंटे के लिए ऐसी रूम टेपरेचर पे रख देते हैं या फ्रीज में भी रख सकते हैं तो फिर हम पीसिस काट के दिखाएंगे यह दिखिए फ्रेंट्स यह हमारी बर्फी जम कर तयार है इसको एक से डेट गं अब हम इसके पीसिस काट लेते हैं देखे हमारी मिल्क पॉडर की बर्फी बल के तयार है कितनी असान है और देखिए 5-7 मिनिट में तयार होगी और बहुत ही टेस्टी है विल्कुल मुझे घुल जाने वाली वर्फी है बहुत टेस्टी बर्फी है और आप भी प्लीज मिल और मेरे वीडियो को लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए थैंक यू